प्रकती में विभिन्न कीटों को अपना आहार बनाने वाले जीव मौजूद हैं। इनमें जो प्रक्रियाएं शामिल हैं उनमें HANPV याने की हेलिगोवर्पा आर में जेरा न्यूकलियर पॉलियो हैड्रोसिस वाइरस, कछड़काव, नीम आधारित कीट नाशक, जाल फसल उगाना, ट्राइको कार्ड लगाना एवं ट्राइकोडर्मा का इस्तिमाल शामिल हैं आईए किसान मित्रो, इस वीडियो में हम आपको जानकारे देते हैं ट्राइकोडर्मा के इस्तिमाल के विशे में ट्राइकोडर्मा नामक फफूंद से जडगलन, उखड़ा, तनागलन आधी फफूंद जनित रोगों से फसलों को बचाया जा सकता है ये फफूंद मृदा में अपनी संख्या में वृद्धी कर लेती है, वे रोग पैदा करने वाले हानिकारक फफूंद को नश्ट कर देती है भूमी उपचार हेतु, दस किलो सड़ी हुई गोबर की खाद या वर्मी कमपोष्ट में 250 ग्राम ट्राइकोडर्मा मिलाकर बोरी से ढख दें, एवं नमी मनाय रखें आज से दस दिन के बाद इस गोबर को खेत में चड़कते हैं, ध्यान रखें कि खेत में नमी बनी रहनी चाहिए राजिके विबिने जिलों जैसे की जैपूर, भरतपूर, अजमेर, बूंदी, चिटोडगड, जूदपूर, बांसवाड़ा वे हनमानगड में इस्तित आई पीएम प्रयोकशालाओं में ट्रैकोडर्मा का उर्पादन किया जा रहा है इस तरह हम जैविक उपाय अपना कर कम लागत में अपनी फसलों को कीटो एवं बिमारियों से बचा सकते हैं